आज हम पढ़ेंगे क्लास नर्सरी में हिंदी और हमारा पाठ है कि चित्रों को पहचान करके और उनके पहले अक्षर पर गोला लगाना। ठीक है? बच्चों, इस पाठ में हमें इस चित्र को पहचानना है और उसके जो पहला अक्षर है उस पर आपको गोला लगाना है, ठीक है? अब आप बताइए, ये जो चित्र है, क्या चीज़ का चित्र है? बताइए। ये है ईख। क्या है? ईख। ईख क्या से होता है? बड़ी ई से होता है या छोटी ई से? वेरी गुड, बड़ी ई से, है ना? तो अब हम इसमें देखेंगे कि बड़ी ई कहाँ है। ये है? नहीं, ये ये भी नहीं, ये है। वाह, वेरी गुड। तो इस पे हम क्या करेंगे, ऐसे गोला लगा देंगे, ठीक है? आप देखिए, ये बताइए ये क्या है? ये है उल्लू। उल्लू क्या से होता है बच्चों? बड़ा उ से या छोटा उ से? तो उल्लू छोटा उ से होता है, है ना? अब आप इसमें देखिए कि छोटा ऊ कहाँ है। ये है? नहीं। ये है? ये भी नहीं है। ये है क्या? यस, वेरी गुड, ये है छोटा ऊ। तो हम इसे क्या करेंगे, गोल कर देंगे। ओके, इसी प्रकार से आपको इन सभी चित्रों को पहचान करके और इनके जो पहले अक्षर हैं उन पर आपको गोला करना है, ठीक है? अब आइए नीचे देखते हैं आगे। आगे दिया हुआ है कि स्वरों को बोलिए और उसमें रंग भरिए, ठीक है? ये क्या है? ये सब है स्वर वर्ण। क्या है? स्वर वर्ण, ठीक है? इन्हें आपको बोल बोल करके पढ़ना भी है और इनमें रंग भरना है, ठीक है? ये है अ। अ से क्या होता है? अनार। तो अनार किस रंग का होता है? अनार होता है रेड यानी लाल। तो इसमें हम लाल रंग भरेंगे। आ से आम। आम किस रंग का होता है?
तो आम पीला भी होता है, हरा भी होता है, तो इसमें आप कोई भी रंग भर सकते हैं, हरा, पीला, है ना। अब आगे आता है, ये है छोटी ई। छोटी ई से क्या होता है बच्चों? छोटी ई से होता है इमली। तो हम इमली का रंग इसमें भरेंगे। ये है बड़ी ई। बड़ी ई से क्या होता है? ईख। तो इसमें ईख का रंग भरेंगे। ईख किस रंग का होता है? उसके ऊपर वाले भाग किस रंग के होते हैं? इसमें कोई भी आप रंग भर सकते हैं। अब आगे आइए, ये है क्या है? छोटा ऊ। क्या है? छोटा ऊ। इसमें रंग भरेंगे। ये है बड़ा ऊ। बड़ा ऊ से ऊन। तो इसमें भी हम कोई भी रंग इसमें भर सकते हैं, क्योंकि ऊन लाल भी होता है, नीला भी होता है, पीला भी होता है, गुलाबी भी होता है, हरा भी होता है, काला भी होता है, सफ़ेद भी होता है, है ना। तो इसलिए आप इसमें कोई भी रंग भर सकते हैं। ये है री से ऋषि, है ना। तो इसमें भी आप कोई भी रंग भर सकते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही। ये रहा आपका आज का होमवर्क। Bye bye.